नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र कुमार सैनी और आप देख रहे हैं YT boss YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पर हम आपको सिखाते हैं यूट्यूब की टिप्स एंड ट्रिक्स, यूट्यूब से पैसे कैसे कमाने हैं, किस तरीके से आप अपने चैनल को ग्रो करेंगे, किस तरीके से आपके वीडियो पर व्यू आएंगे, आपके सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। तो यदि आप ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो यदि आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। खैर दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, आपके बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि हमें एक ऐसा तरीका बताइए जिससे हम फ्री में अपने चैनल का, अपने यूट्यूब चैनल का एक Professional Logo बना पाए। ओके, तो आज मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट रूप से बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने यूट्यूब चैनल का जो है logo तैयार कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, logo तैयार करने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। कुछ लोग क्या गलती करते हैं, क्या मिस्टेक करते हैं, वो अपने चैनल का logo बनाते वक्त वो अपने यूट्यूब चैनल के नाम से अपना logo नहीं बनाते हैं। कुछ भी वहां पर जो है कुछ भी सिंबल जो है टेक देंगे। जैसे आपका चैनल का नाम जो है एस से स्टार्ट होता है तो वहां पर केवल एस लिख देंगे। ओके, तो ये एक चैनल का logo ये बिल्कुल गलत होगा। दोस्तों, आपको अपने YouTube channel का logo हमेशा आपका जो चैनल का नाम है उसकी शॉर्ट फॉर्म में बनाना चाहिए। उससे क्या होता है दोस्तों, सपोज कर लीजिए आपके चैनल का नाम जो है technical boss है, तो वहां पर यदि आपका चैनल का logo कुछ इस तरह का रहेगा टी बॉस, जैसे मेरे पुराने चैनल पे है, तो कुछ लोग क्या करते हैं, वो technical boss तो भूल जाते हैं, वो गूगल पे डायरेक्टली सर्च करते हैं टी बॉस। ओके, तो टी बॉस के नाम से हमारे चैनल का logo है, तो फिर हमारा जो चैनल चैनल है वो सबसे पहले उनको मिल जाएगा टी बॉस से। यानी कि इसका मतलब ये हुआ, यदि आपके चैनल का logo पर भी आपके यूट्यूब चैनल का ही नाम लिखा हुआ है तो इससे पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है जो आपका चैनल है वो फर्स्ट रैंक पर जाए और वहां पर जो है आपको फायदा होगा, आपके व्यू भी बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे। तो उस तरह का logo आपको कैसे बनाना है जो कि अच्छा लगे, ओके, और जो भी देखे जो है उसको तुरंत ही याद आ जाए कि भाई इसका ये logo है। तो दोस्तों, इसके लिए वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों, जो हम इस वीडियो में logo बनाने का तरीका सीखने वाले हैं वो हम सीखने वाले हैं पिक्सल लैब एप्लीकेशन से, जिससे मैं पिछले चार साल से सभी तरह के जो है अपने यूट्यूब थंबनेल भी बनाता हूँ और जो है सभी तरह के जो है logo भी बनाता हूँ। ओके, तो यहाँ से आप जो है डाउनलोड कर लेंगे एक एप्लीकेशन जिसका नाम है पिक्सल लैब। ओके, और पिक्सल लैब डाउनलोड जो है आप जब कर लेंगे इस तरीके से, ये एक एप्लीकेशन है प्ले स्टोर के अंदर, इसको आप डाउनलोड कर लेना। ओके, आप इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे। अब ये एप्लीकेशन ऐसे ओपन हो जाता है जैसे अभी आप देख रहे हैं। अब सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन में आने के बाद यहाँ पर ऊपर की साइड थ्री डॉट मिलेगी, इन थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे आप। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इमेज साइज, इमेज साइज पर जाएंगे, यहाँ पर आपको कस्टम दिखाई देगा, कस्टम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है प्रोफाइल पिक्चर स्क्वायर। ओके, तो इसको सिलेक्ट करेंगे और अब यहाँ पर इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको देखना है एक हज़ार चौबीस डला हुआ है। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सात सौ बीस डाल देना है, सात सौ बीस। ओके, और इसके बाद आप इसको ओके कर देंगे। अब इसके बाद जो इसका साइज था स्क्रीन का वो घट चुका है, पहले बड़ा था थोड़ा, अब ये घट घट गया है। ओके, अब आपको दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, ये टेक्स्ट आ रहा है एक, यहाँ पर नीचे की साइड ए आता है लिखा हुआ, यहाँ पर ए देख रहे होंगे आप, ए पर क्लिक करेंगे, इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे। अब ये यहाँ पर स्क्रीन बिल्कुल क्लियर हो चुकी है आपके मोबाइल की। ओके, अब आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, ये जो बीच में गोला सा आ रहा है, यहाँ पर नीचे की साइड देखेंगे आप, एक गोला सा आ रहा है नीचे की साइड, यहाँ पर इस गोले से पे टच करेंगे, यहाँ पर आ रहा है बना हुआ शेप, ये वाला शेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, सबसे ऊपर एक गोले वाली शेप है, ये गोले वाले आप शेप ले लेंगे यहाँ से, ये इस तरीके से आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, इसको यहाँ पर ऊपर की साइड लेकर जाना है ऐसे अपने हाथ से, और यहाँ से इसको खींचना है ऐसे, ओके। इसको तब तक खींचना है जब तक ये ऊपर और यहाँ पर नीचे ये पूरा टच ना हो। अब ये टच हो गया। अब जब ये टच हो गया, जो आपका वहाँ पर लोगो रहता है वो इतने ही साइज का रहता है। अब इसका पूरा साइज मेंटेन हो चुका है। अब जो भी आपको लिखना है इस गोले के अंदर लिखना है, ओके। वो कैसे कैसे डिजाइन करना है भी थोड़ा वीडियो को देखना। इसके बाद यहाँ से आप इसको कर देंगे टिक, यहाँ से नीचे की साइड से, ओके, टिक कर दिया मैंने। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो गोला है इसको फ्रीज करना है, यानी कि रोक देना है, जिससे हिले ना इधर उधर। यहाँ पर जाएंगे ऊपर की साइड ये वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, ओके। यहाँ से इसको लॉक कर देंगे। अब ये रेड हो चुका है लॉक, यानी कि ये लॉक हो चुका है। अब यदि मैं इस पर क्लिक करूँगा, आप देख रहे हो यहाँ पर, तो ये इधर उधर नहीं हिलेगा, ओके। अब यहाँ पर आपको अब अपना लोगो तैयार करना है अपने चैनल का, एक Professional Logo. अब आपको क्या करना है, दोबारा से यहाँ पर शेप पर जाना है। यहाँ पर शेप है नीचे की साइड, जहाँ से हमने गोला लाया था, इसके बाद फिर यहीं क्लिक करना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक गोले के बराबर में हाफ गोला, इस हाफ गोले को टच करना है, ओके। और यहाँ से इसका एक कलर सेलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पर कर लेता हूँ, उसका कलर जो है ब्लैक। अब यहाँ पर ये हाफ गोला था, ये ब्लैक आ गया। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, इस ब्लैक जो हमने गोला लिया इसको ऐसे खींचना है पकड़ के, ये खींच जाता है, जब आप इसको खींचेंगे खींच जाएगा ये, ओके। और जो इसका साइज है वो इस गोले से जो है मैच करना है हाफ, जहाँ तक ये हाफ हो जाए। चलिए मैं कर देता हूँ उसको। अब जैसे कि यहाँ पर थोड़ा आपको परेशानी ज़रूर होगी, लेकिन मज़ा भी आ जाएगा आपको अपना लोगो बनाने में, ओके। अब आप देख सकते हो ये जो है हाफ होने वाला है, तो ये हो कर रहा हूँ मैं इसको धीरे धीरे। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये हाफ हो चुका है, ओके। इसके बाद अब आपको क्या करना है, ये जो गोला है यहाँ से इसको ओके कर देना है। अब इसको करना है सिलेक्ट, ये जो हमने ब्लैक वाला गोला लिया हाफ, ओके। यहाँ से कॉपी का बटन रहेगा नीचे की साइड, इसको कॉपी करना है। कॉपी कर दिया हमने इसको। अब यहाँ पर क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा नीचे की साइड, क्रॉप पर जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों नीचे की साइड, यदि आप इस पर क्लिक करेंगे ये उल्टा हो जाएगा। तो ये उल्टा हो गया। इसके बाद यहाँ से इसको टिक करेंगे। अब इसको यहाँ पर नीचे की साइड लाकर इसको जो है मैचिंग कराएंगे, ओके। इतना ही रखना है जितना जो है हमारा ये हमने जो नीचे व्हाइट वाला गोला लिया था उसके जो है बराबर रहे। अभी हमने यहाँ पर लाकर जो है रख दिया। अब ऊपर वाला थोड़ा बड़ा हो गया, उसको एडजस्ट कर लेते हैं। ये, ये यहाँ पर आ गया। अब ये मैं इसको यहाँ पर लाता हूँ, तो आप देख सकते हो एक शेप बन गई है। ओके, अब जो नीचे वाला गोला है इसका हम कलर चेंज कर लेंगे। यहाँ पर जाएंगे इस तरीके से स्वाइप करेंगे बराबर की साइड, यहाँ पर कलर का ऑप्शन मिलेगा ये वाला एक, यहाँ से हम कलर पर जाएंगे, इसको करेंगे इनेबल। अब यहाँ पर इसका कलर जो भी आपको लेना है, यहाँ पर सभी कलर आ जाएंगे, वो ले लीजिए। मान लिया कि मैंने जो है इसका रेड कलर ले लिया है। ओके, इसको करेंगे ओके। अब इसके बाद हम कहीं भी इस स्क्रीन पर क्लिक कर देंगे बराबर की साइड, ये हमने क्लिक कर दिया है। ओके, अब यहाँ पर इस तरीके से ये बन चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर ए का ऑप्शन मिलेगा नीचे की साइड, ए के ऑप्शन पर जाएंगे, यहाँ पर मिलेगा टेक्स्ट का ऑप्शन, टेक्स्ट पर जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर एडिट का ऑप्शन मिलेगा, एडिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका टेक्स्ट लिखने के लिए आ गया। सपोज कर लीजिए आपके चैनल का नाम है सूरज कुमार गेमर या फिर सूरज कुमार टेक्निकल। तो अब आपको क्या करना है, अपना जो logo है आपका, इसका शॉर्ट फॉर्म में नाम बनाना है। जैसे सूरज कुमार टेक्निकल है तो नाम क्या हो गया, S K technical. Suraj Kumar gamer है तो एस के गेमर। तो जैसे कि मैं यहाँ पर एक चैनल का नाम बनाता हूँ एस के गेमर के नाम से, एस के मैं ऊपर कर लेता हूँ एस के, यानी कि अब यहाँ से एस के आ गया यहाँ पर लिखा हुआ। अब यहाँ पर नीचे साइड स्वाइप करेंगे इसको, यहाँ पर आएगा बड़ा करने के लिए साइज, यहाँ पर इसका साइज जो है बड़ा करेंगे। अब यहाँ पर ये, यहाँ पर हमने इसको एस को ले आया। अब ध्यान रखना है इसको पूरा हमें पूरा मैच करना है, क्योंकि जिससे जो आपका logo होगा जब वो सेट हो जाएगा आपके यूट्यूब चैनल पर, वहाँ पर साफ दिखाई देगा। यदि आप इसको छोटा रखेंगे तो दिखाई नहीं देगा। अब हमने यहाँ पर कर दिया एस के, इसको करेंगे यहाँ से ओके। इसको व्हाइट ही रखना है दोस्तों, क्योंकि ब्लैक के ऊपर व्हाइट ही अच्छा लगता है। अब यहाँ पर हम जाएंगे, यहाँ पर हम इसको स्ट्रोक बढ़ाएंगे, यहाँ पर स्ट्रोक मिलेगा, स्ट्रोक पे जाएंगे, इसको इनेबल करेंगे और यहाँ से भी हम व्हाइट ही ले लेंगे। व्हाइट ले लिया। अब यहाँ से हम इसको घटा बढ़ा सकते हैं, जैसे मैंने बढ़ाया तो अब ये देखो एस के बहुत मोटा हो गया है ना, एस के बन गया। इसको यहाँ से ओके कर देंगे। अब ओके कर दिया है। अब नीचे की साइड हमें क्या लिखना है वो यहाँ पर फिर दोबारा टेक्स्ट पर जाएंगे, ओके, एडिट पर जाएंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे गेमर। हमें यहाँ लिखना है gamer, G A M E R, okay. यहाँ पर हमने गेमर्स लिख दिया, इसको करा ओके। यहाँ से इसका साइज बढ़ा लेना है, ऐसे जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसका साइज हमने बढ़ाया, इसको यहाँ से खींच के यहाँ पर ले आना है और यहाँ पर जो है ऐसे टेक देना है। ओके, इसको टेकने के बाद यहाँ पर फिर हमें वही करना है, इसका स्ट्रोक बढ़ाना है, यहाँ से इसको करना है इनेबल, यहाँ पर लेना है हमें इस बार ब्लैक। ओके, और इस नहीं वाइट ले लेते हैं, वाइट ले लिया हमने यहाँ पे। और अब वाइट लेने के बाद इसको क्या करना है, शैडो डालना है, जिससे कि ऊपर के जैसा मैच हो जाए। यहाँ पर मिलेगा शैडो का ऑप्शन आपको, एक शैडो पे जाएंगे, यहाँ से इनेबल करेंगे इसको और यहाँ से सबसे नीचे जाएंगे, ये इनेबल का ऑप्शन आएगा एक, यहाँ से इसको इनेबल कर देंगे। ओके, अब आप देख सकते हो एस के गेमर का जो logo है वो रेडी हो चुका है। अभी रेडी नहीं हुआ है। अब आपको क्या करना है, थोड़ा प्रोफेशनल बनाने के लिए इसको एंगल दे दीजिए। जैसे कि एस के पर क्लिक करना है आपको, दोबारा से एस के पर टच किया। अब यहाँ पर जाएंगे हम नीचे की साइड स्वाइप करेंगे, यहाँ पर रोटेट का ऑप्शन मिलेगा, रोटेट पर क्लिक करेंगे, इसको माइनस टेन एंगल घुमा देंगे, माइनस टेन। यहाँ पर आप क्लिक करते जाएंगे, ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो माइनस टेन आ चुका है। अब ये घूम चुका है माइनस टेन पर। ओके, थोड़ा तिरछा हो गया ना। इसी तरीके से जो गेमर है इस पर क्लिक करेंगे, रोटेट पर जाएंगे, इसको भी यहाँ से माइनस टेन एंगल दे देंगे।
अब यहाँ पर जो है हमने इसको माइनस टेन ज़्यादा हो जाएगा नीचे वाले का, इसका थोड़ा कम करते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको दिया है माइनस थ्री, ओके, यानी कि बराबर लगना चाहिए ऊपर नीचे का जो घुमा हुआ होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो एस के गेमर का लोगो रेडी हो चुका है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, एस के पर क्लिक करना है, यहाँ पर जाना है, ऐसे स्वाइप करना है, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा ओपेसिटी का, ओपेसिटी पर जाना है, इसको यहाँ से इनेबल करना है। ओपेसिटी का मतलब क्या होगा, जो उसकी चमक रहेगी जब आपका लोगो लग जाएगा वहाँ पर ऐसे ही दिखाई देगा जैसे अभी आप देख रहे हैं। यदि आप ओपेसिटी इसकी इनेबल नहीं करेंगे तो वहाँ पर आपका लोगो फीका पड़ जाएगा। ओके दोस्तों, ये मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूँ किस तरीके से बना सकते हो आप, बाकी आपकी इच्छा है जो भी यहाँ पर डिजाइन करना है या कुछ भी लिखना है वो आपके हाथ में रहेगा। ओके, इसी तरीके से आप गेमर पर जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, ओपेसिटी पर जाएंगे, इसको यहाँ से इनेबल करेंगे और यहाँ से इसको ओके करेंगे। ओपेसिटी इसकी यहाँ से जरूर इनेबल करनी है, इसको ओके जरूर करना है। ओके, इसके बाद अब क्या बचा है, अ, इसका बैकग्राउंड। अब दोस्तों आपको यहाँ पर जाना है, ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ओके, यहाँ पर इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर आएगा कलर का ऑप्शन, कलर पर जाना है। अब यहाँ से जो उसका पूरे का बैकग्राउंड है वो आपको वाइट लेना है यहाँ से। ओके, वाइट बैकग्राउंड मिल गया, ये पूरा वाइट हो गया, यहाँ से ओके कर देंगे अब इसको। ओके, ओके करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर थ्री डॉट पर जाना है ऊपर की साइड, यहाँ पर मिलेगा आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन, एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कस्टम, कस्टम इसकी हटा देंगे आप, ओके, और यहाँ पर मिलेगा आपको अल्ट्रा, अल्ट्रा कर देंगे, यानी कि जो उसकी क्वालिटी है पूरी हाई मिले, यहाँ से इसको सेव कर देंगे। अब आपको ये दो बार सेव करना है, एक बार हमने सेव कर दिया तो ये सेव हो चुका है पूरा। एक बार आपको क्या करना है, ट्रांसपेरेंट पे करना है। ट्रांसपेरेंट का आपको कहाँ पर यूज मिलेगा, जब आप उसको अपने ब्रांड लोगो पर सेट करेंगे। वो कैसे करते हैं अगली वीडियो में बता दूंगा आपको। ओके, अब दोबारा से सेव करने के लिए यहाँ पर ट्रांसपेरेंट का ऑप्शन मिलेगा एक, इस पर क्लिक करेंगे। अब इसका जो बैकग्राउंड है रिमूव हो चुका है। साथ ही साथ अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है ऊपर की साइड, ओके, और यहाँ से जो हमने सबसे नीचे वाला गोला लिया था व्हाइट वाला, इसको यहाँ से डिलीट कर देना है। वो हमने डिलीट कर दिया, अब ये पूरा ट्रांसपेरेंट हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हो। ओके, अब यहाँ पर जाएंगे आप थ्री डॉट पर, और यहाँ से जाने के बाद एक्सपोर्ट इमेज, और यहाँ पर फिर वही अल्ट्रा ले लेंगे आप और इसको सेव कर देंगे। अब जो ये ये आपका लोगो है ये रेडी हो चुका है। अब ये जो है आपके गैलरी में आ जाएंगे। ओके, इस तरीके से चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ये ट्रांसपेरेंट है और ये जो है वाइट लोगो है। ये तो आपको लगाना है जो वाइट का जिसके हमने बैकग्राउंड लिया वाइट वाला, ये तो आपको लगाना है प्रोफाइल पिक्चर पर, और जो यहाँ पर ट्रांसपेरेंट आपने किया इसको आप सेट कर सकते हो अपने ब्रांड लोगो पर। तो इस तरीके से दोस्तों आप बना सकते हो अपना लोगो, बहुत ही आसान है। ये मैंने आपको केवल एग्जांपल दिया है कि भाई इस साइज में यदि आप करेंगे तो आपकी प्रोफाइल पिक पर पूरा वो वहाँ पर सेट बैठेगा आपके प्रोफाइल पर। ओके, तो ये पूरा मेंटेन होता है इसका साइज, तो आपको इसी तरीके से बनाना है, डिजाइन आपको खुद ही कर लेना है जो भी आपको अच्छा लगे। बाकी मैंने आपको बता दिया, आपके जो यूट्यूब का चैनल रहता है उसके नाम से ही लोगो बनाने की कोशिश कीजिए, उससे आपका जो सर्च रैंक है वो बढ़ जाती है आपके चैनल की। ओके, तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो कुछ नया सीखने को मिला होगा तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐसे अपना प्यार बनाए रहिए। तो ये था इस वीडियो में। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।